बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सेहत और तंदुरुस्ती अता फ़रमाए, आमीन। मैं हूँ मरियम अकबर और आप देखें हमारा चैनल Easy cooking। आज हम बना रहे हैं बहुत ही यमी सी chicken malai handi ki recipe। तो recipe स्टार्ट करते हैं। पैन लिया, इसमें डाल रहे हैं बटर। बटर को हम मेल्ट होने देंगे। बटर हमारा मेल्ट हो गया है तो इसमें डालेंगे हम दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, दो टुकड़े अदरक के, चार पाँच सब्ज़ मिर्चें और कुछ कलियां हैं लहसुन के। अब हम इसे बटर में डाल के दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे। हम इसे इतना ही फ्राई करेंगे कि प्याज का और इन तमाम चीज़ों का कच्चापन ख़त्म हो जाए और फिर हम इसका पेस्ट बना लेंगे। यहाँ प्याज हमारा हो गया है तमाम मसाले। तो यहाँ लिया है मैंने बीस बादाम और इसको भी हम ब्लेंडर में डाल के पीस लेंगे। पैन लिया है, इसमें डालेंगे तीन चम्मच ऑयल। ऑयल हमारा गर्म हो गया है तो इसमें डालेंगे हम जो पेस्ट बनाया था हमने प्याज, लहसुन, अदरक का, वो डाल के इसे हम भून लेंगे। यहाँ हमने पेस्ट को तकरीबन दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से भून लिया और ये देखिए घी भी साइड से छोड़ने लग गया है मसाला। अब डालेंगे हम इसमें स्पाइसेस, एक चम्मच डाला है नमक, एक चम्मच डालेंगे हम इसमें ब्लैक पेपर। मसाले शामिल करके इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मसाले को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब डालेंगे हम इसमें chicken. Chicken मैंने हाफ़ के जी लिया है और ये देखिए ज़्यादातर बोनलेस है। Chicken शामिल करने के बाद अब chicken और मसाले को हम अच्छी तरह से तीन से चार मिनट तक भूनेंगे ताकि हमारा मसाला भी भुन जाए और हमारा chicken भी अच्छी तरह से हम इसे भी फ्राई कर लें। Chicken को दो से तीन मिनट हो गए हैं भूनते हुए और अब डालेंगे हम इसमें बादाम जो मैंने पीस लिए थे ब्लेंडर में। थोड़ा सा पानी डाला और बादामों को पीस लिया। बादाम का पेस्ट शामिल करने के बाद मज़ीद हम इसे दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से भूनेंगे। यहाँ देखें ये मसाले को मैंने अच्छी तरह से भून लिया है। अब शामिल करें हम इसमें एक प्याली दही। दही शामिल करने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। Chicken malai handi जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त सी तैयार होती है, बहुत ही जूसी और ज़बरदस्त मज़ेदार सी। तो यहाँ पे दही शामिल कर दिया है मैंने। तो अब हम इसे कवर कर देंगे तकरीबन दस मिनट के लिए। दस मिनट हो गए हैं तो चेक करते हैं हम अपनी chicken malai handi को। ये देखिए माशाल्लाह से हमारी chicken malai handi हो गई तैयार। घी साइडों से छोड़ना शुरू कर दिया है। तो अब लास्ट में हम शामिल करेंगे इसमें तीन से चार चम्मच फ्रेश क्रीम। आप इसमें घर की malai भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे टेट्रा पैक क्रीम शामिल की है। क्रीम शामिल करने के बाद हम इसे जस्ट दो मिनट तक ऐसे ही पकाएंगे। तो यहाँ पे हमारी यमी सी chicken malai handi हो गई तैयार। ये देखिए कितनी अच्छी लुक है, कितनी मज़े की लग रही है, जितनी मज़े की लग रही है ऐसा ही इसका टेस्ट भी है। तो अगर आपको हमारी recipe अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Easy cooking को और साथ लगे घंटी के बटन को प्रेस कर दिया करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। फिर किसी नई recipe के साथ आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।